Hello students, welcome to the class. आज हम जिस टॉपिक के बारे में पढ़ रहे हैं, इसके प्रीवियस वीडियोस में हमने जितने टॉपिक्स पढ़े हैं वो इसमें काम आने वाले हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Force_on_the_surface। तो कोई भी हम एक सरफेस लेते हैं, किसका, एक कंडक्टर, कोई भी सरफेस लिया हमने और उसको हमने सबसे पहले चार्ज किया है। तो एक कंडक्टिंग सरफेस को जब हम चार्ज करते हैं तो उसके एंटायर सरफेस पे वो चार्ज प्रोड्यूस हो जाते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो भी हमने कंडक्टर लिया है उसको हमें हम पहले चार्ज करेंगे और उस चार्ज के कारण जितने भी हम एलिमेंट्स उस सरफेस पे बनाएंगे उन सारे एलिमेंट्स पर जो फोर्स लगेगा वो कैसा होगा, रिपल्सिव फोर्स होगा। क्यों? क्योंकि हमने जिस सरफेस को चार्ज किया है वो सिर्फ एक चार्ज से हम चार्ज करेंगे तभी तो वो चार्ज कहलाएगा। तो क्या करना है, मान लो हमने कंडक्टर लिया है और उस सरफेस को हमने चार्ज कर दिया है, तो पॉजिटिव चार्ज जो है उसके एंटायर सरफेस सरफेस पे आ गए। अब क्या करना है, हमने उस सरफेस पर अलग-अलग एलिमेंट्स लिए हैं, ठीक है। अब वो सारे के सारे एलिमेंट्स पर क्या है, चार्ज सेम है। तो चार्ज सेम होने के कारण जो भी वहां पे फोर्स होगा वो क्या होगा, रिपल्सिव फोर्स होगा। वो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। तो जितना भी रिपल्सिव यहाँ पर फोर्स है उनका हम सम करेंगे किसी एक एलिमेंट पर। मान लो हमने बहुत सारे एलिमेंट्स लिए हैं और एक तरफ हमने एक एलिमेंट लिया है, तो सारे के सारे एलिमेंट्स के कारण इस एलिमेंट इस एलिमेंट पर जितना फोर्स लग रहा है उसका सम क्या होगा, उस पूरे एंटायर सरफेस का रिपल्सिव फोर्स निकल जाएगा। तो इसके बाद हमें क्या करना है कि एक यूनिट एरिया पर जब हम फोर्स देखते हैं तो वो क्या होगा, उस यूनिट एरिया पर क्या माना जाएगा, फोर्स माना जाएगा, फोर्स प्रेशर माना जाएगा। जिस तरह से हम बात करते हैं कि अगर हम प्रेशर के बारे में पढ़ रहे हैं तो प्रेशर इक्वल्स टू क्या होता है, एफ अपॉन ए। तो मान लो ये हमने एक एलिमेंट के लिए ले लिया है, यहाँ पर हम ए को डी एस भी लिख सकते हैं। तो ये क्या है, उस एलिमेंट का सरफेस एरिया है। इस सरफेस एरिया पर उस एलिमेंट पर कितना फोर्स लग रहा है, डीएफ फोर्स लग रहा है। तो पर यूनिट एरिया पर जितना फोर्स लग रहा है वो वहां पे फोर्स प्रेशर कहलाएगा। तो इसकी हम इस टॉपिक में बात करने वाले हैं। तो चलते हैं इसके डेरिवेशन पर। उससे पहले हम इसके डायग्राम के बारे में बात कर लेते हैं।
तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, एक हमने ये सरफेस लिया है। ये क्या है, एक सरफेस है, एक कंडक्टिंग स्फीयर है। तो इस कंडक्टिंग स्फीयर को जब हम किसी एक पॉजिटिव चार्ज से चार्ज करने वाले हैं, तो जब हमने इसको पॉजिटिवली चार्ज से चार्ज कर दिया तो इसके एंटायर सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज जो है वो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। ये हमने पहले जितने भी डेरिवेशंस पढ़े हैं Gauss's law की एप्लीकेशन में, उसमें हमने पढ़ लिया है। कंडक्टिंग के लिए हम अलग से डेरिवेशन कर चुके हैं, नॉन कंडक्टिंग के लिए हम अलग से डेरिवेशन कर चुके हैं। तो ये क्या है, एक कंडक्टिंग स्फीयर हमने लिया है, इसको हम जब चार्ज कर देते हैं तो इसके एंटायर सरफेस पे इस तरह से पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं। अब क्या करना है, यहां पर हमें मान लो हमने ए, बी और सी, ये ए बी सी क्या है, ये एरिया है किसका, area of entire spherical surface, spherical surface. ये कंप्लीट स्फेरिकल सरफेस का क्या है, एरिया है। अब इस एरिया को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले हमने लिया है ए बी पार्ट, ये ए बी पार्ट का हमने इस पर एक एलिमेंट ले लिया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये तो क्या हो गया पार्ट फर्स्ट, इसको हम नाम देते हैं। और इसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी उसको हम क्या लिखेंगे, उसको हम ई वन से रिप्रेजेंट करने वाले हैं। सेकंड हमने क्या किया है, ये ए बी एलिमेंट के अलावा हमने ए सी बी एक दूसरा पार्ट लिया है, ए सी बी। ये कौन सा पार्ट है, ये हमारे पास सेकंड पार्ट है। और इस सेकंड पार्ट के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे ई टू से। क्लियर? तो यहां तक बात होती है। इसके बाद हमें क्या लेना है, दो पॉइंट्स ऐसे लेने हैं जिसमें हम आउटसाइड द स्फीयर और इनसाइड द स्फीयर दो पार्ट्स की हम बात करेंगे। तो हमने स्फेरिकल सरफेस के आउटसाइड जो पॉइंट लिया है वो हमने लिया है P, और इनसाइड जो पॉइंट लिया है वो क्या लिया है, Q लिया है। अब देखो स्टूडेंट, इन दोनों पॉइंट्स पर इन दोनों पार्ट्स के कारण हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी देखनी है। यहां तक बात समझ में आने के बाद हमें क्या करना है, P पॉइंट पर AB के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हम लिख देते हैं E1, और उसके डायरेक्शन क्या होगी, outward the spherical surface. Okay, अब हमें क्या करना है, सेकंड पार्ट ए सी बी। तो ए सी बी के कारण P पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे E2 से, और इसकी जो डायरेक्शन होगी वो भी क्या होगी, आउटवर्ड दी स्फेरिकल सरफेस। तो यहां तक बात हम कर चुके हैं। क्या कि हमने कि यहां पर हमने P point outside the sphere रखा है। यहां हमने जो दो पार्ट्स लिए हैं उनके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E1 and E2 से हमने इसको रिप्रेजेंट किया। अब इनके डायरेक्शन की बात करते हैं तो आउटसाइड द स्फीयर अगर हम कोई भी पॉइंट लेंगे तो वहां पर electric field intensity outward the surface होगी। ओके, अब हम बात कर लेते हैं Q पॉइंट की। तो Q पॉइंट पर AB पार्ट फर्स्ट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी E1, मान लो इसके डायरेक्शन ये है। अब ACB पार्ट 2 के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को हमें, हमने लिखा है E2। तो इस ACB पार्ट के कारण इस पॉइंट Q पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी E2। अब ये दोनों जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है इन दोनों की वैल्यू तो सेम होगी, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी, ऑपोजिट होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो यहां पर सिर्फ समझने वाली बात कौन सी है कि हमने एक कंडक्टिंग सरफेस लिया है, उसको जब हमने चार्ज किया तो इसके एंटायर सरफेस पर पॉजिटिवली इस तरह से ये पूरा का पूरा सरफेस चार्ज हो जाएगा। इसके बाद हमने दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है, एक एलिमेंट हमने लिया है AB और दूसरा एलिमेंट हमने लिया है ये ACB। जो बाकी जो पार्ट बचता है वो कौन सा हो जाता है, ACB। अब AB पार्ट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमने रिप्रेजेंट की है E1 से, और ACB पार्ट के कारण हमने इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी रिप्रेजेंट की है E2 से। अब अगर हम बात करें कि P पॉइंट जो आउटसाइड लिया है उस पर दोनों पार्ट्स के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सेम होगी और डायरेक्शन भी इसकी क्या रहेगी, सेम रहेगी, आउटवर्ड। और इसमें हमने क्या देखा सेकेंड पार्ट में कि ये जो Q पॉइंट है जो इनसाइड द सरफेस हमने लिया है इस पर दोनों पार्ट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो रहेगी वो सेम रहेगी, लेकिन ये दोनों जो डायरेक्शन होगी वो ऑपोजिट डायरेक्शन में होगी। बात यहां तक क्लियर? अब क्या करना है, देखो स्टूडेंट, हमें इन दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का सम करना है, जो कि P पॉइंट पर टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी EP। तो EP अगर हम बात करें वो तो क्या है, इन दोनों का सम है P पॉइंट पर।
अगर हम EQ की बात करें तो EQ जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी वो इन दोनों के सम से होगी। तो इन दोनों का जब हम सम करेंगे Q point पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमें चाहिए तो उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे EQ से। तो अब हमें क्या करना है, EP and EQ इन दोनों की हमें वैल्यू निकालनी है। सो, एक बार फिर से हम डायग्राम बना लेते हैं। ये हमने स्फेरिकल सरफेस लिया है, इसको पॉजिटिवली हमने चार्ज किया है और एक एलिमेंट हमने यहां लिया था AB, P point outside the spherical surface, जिस पर AB के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E1 थी आउटवर्ड एंड ACB के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E2 थी आउटवर्ड डायरेक्शन। इन दोनों की डायरेक्शन क्या रहेगी, सेम रहेगी। सेकंड हमने बात की थी यहाँ पर Q point की, जिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी AB और ACB के कारण E1 and E2 और दोनों की डायरेक्शन क्या रहेगी, ऑपोजिट डायरेक्शन। सबसे पहले हम बात करते हैं EP की, तो EP equals to E1 plus E2। अब इसका जो रिजल्टेंट EP है वो हम कहां से देखेंगे? देखो स्टूडेंट, हमने सरफेस चार्ज, सरफेस चार्ज डेंसिटी पढ़ी थी। सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है? Surface charge density sigma equals to Q upon S, ये हमने पढ़ी थी। अब एक हमने बात की थी Gauss's law की एप्लीकेशन में कि हमने कंडक्टिंग एंड नॉन कंडक्टिंग एक, अ, स्फीयर वो, अ, परत ली थी हमने, ठीक है, एक लेयर ली थी, एक सरफेस लिया था, उस सरफेस पर हमने इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकाली थी। तो कंडक्टिंग सरफेस की बात हो रही है, मान लो ये बाहर का हमने जो सरफेस लिया है इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की बात करते हैं। तो कंडक्टिंग सरफेस पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हम निकाल चुके हैं, उसका फॉर्मूला आता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, और ये जो सिग्मा है वो क्या होगी, सरफेस चार्ज डेंसिटी होगी। तो यहाँ हम EP की बात कर रहे हैं, दोनों को हमने प्लस कर दिया है, तो टोटल जो electric field intensity point P पर होगी वो कितनी होगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हम कंसिडर कर लेते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स हमें इनसाइड द स्फेरिकल सरफेस जो हमने पॉइंट लिया है Q, इस पर हम बात करते हैं। तो EQ equals to E1, इसमें अगर हम पॉजिटिव डायरेक्शन रख लें, सेकंड क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसकी डायरेक्शन हम नेगेटिव कर देते हैं। तो रिजल्टेंट जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी वो क्या होगी, EQ, और ये कितनी रहेगी, जीरो, क्योंकि ये दोनों सेम है लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो दोनों कैंसिल आउट होकर रिजल्टेंट जो वैल्यू होगी वो अपनी आएगी जीरो। ओके, तो E1 minus E two equals to zero. यहां से हम देखते हैं E one equals to E two. अब ये हमने कंसिडर कर लिया सेकंड इक्वेशन। सेकंड इक्वेशन की वैल्यू जब हम फर्स्ट में पुट करते हैं, मान लो हमने E1 की जगह पुट किया है E2, तो यहाँ हम E2 पुट करेंगे, E2 plus E2 equals to sigma upon epsilon naught, then two E two equals to sigma upon epsilon naught. E two की वैल्यू यहाँ से निकल कर आती है sigma upon two epsilon naught. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर ये थर्ड इक्वेशन हमारे पास क्या आ गई, यहाँ पर E2, E2 का मतलब क्या है, हमने कौन से पार्ट के लिए देखा था इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ACB पार्ट के लिए। ये ACB पार्ट जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी 2 की बात करता है। इसका मतलब क्या है, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है वो ACB पार्ट के कारण है। Due to ACB electric field intensity E2 on कौन से एलिमेंट के पर है, ये AB एलिमेंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है, किसके कारण, ACB, ACB एलिमेंट के कारण। तो ACB एलिमेंट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E2 है, किस पर है, AB एलिमेंट पर है। अब स्टूडेंट्स हमारा जो टॉपिक था वो फोर्स पर था कि हमें एक फोर्स निकालना है इस AB एलिमेंट पर। तो फोर्स निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें उस एलिमेंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी चाहिए, तो फोर्स निकल जाएगा इजीली। अब क्या करेंगे, देखो यहां पर हमें AB एलिमेंट पर ACB एलिमेंट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी मिल गई है। तो अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट हमें स्टेप में फोर्स निकालना है इसका यूज करके। तो देखिए इसको, इसको कैसे हम उसमें यूज करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स हमारे पास E2 का फॉर्मूला आ गया था sigma upon two epsilon naught, ये हमने थर्ड इक्वेशन कंसिडर की थी। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, फोर्स की वैल्यू निकालनी है, किस पर, AB एलिमेंट पर। तो AB एलिमेंट पर जो फोर्स होगा वो DF होगा, और DF को हम क्या लिख सकते हैं, E2 dQ लिख सकते हैं। ये देखो स्टूडेंट्स हमने ये इक्वेशन कहाँ से बनाई है, हमने पढ़ा था कि E equals to F upon Q होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का एक फॉर्मूला ये भी होता है जिसमें हम E equals to F upon Q लिखते हैं। तो F का जो फॉर्मूला है वो क्या हो, हो जाएगा, यहाँ से EQ हो जाएगा। अब हम किसी एक एलिमेंट पर फोर्स की बात कर रहे हैं तो उस एलिमेंट पर जो फोर्स होगा वो DF में चेंज हो जाएगा, और यहाँ जो Q होगा वो क्या हो जाएगा, dQ हो जाएगा। तो dF equals to E dQ, हमारा ये फॉर्मूला यहाँ से बना है। तो ये फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ये क्या है, E2 है, कौन से एलिमेंट पर है, ए बी एलिमेंट पर है, और ए बी एलिमेंट पर ही हमें फोर्स निकालना है। तो ये जो फोर्स निकलेगा वो इस ए बी एलिमेंट पर निकलेगा। तो देखो नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, E2 के वैल्यू ये हम यहाँ पर पुट करते हैं। E2 हमने पुट किया sigma upon two epsilon naught, और यहाँ क्या है हमारे पास dq है। अब देखो स्टूडेंट्स ये क्या है, इस ए बी एलिमेंट पर चार्ज है, क्योंकि हमने कंसिडर कर लिया है कि कंप्लीट जो कंडक्टर है उस पर हमने जो चार्ज दिया है उसको वो है Q, लेकिन अगर हम उस पर एक एलिमेंट कंसिडर कर ले ए बी, तो उस पर चार्ज कितना हो जाएगा, dq charge होगा। तो ये जो dq charge है इसको हम किस तरह से यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, देखो surface charge density sigma equals to क्या होता है, Q upon S। अब अगर हम इस, इसको किसी एलिमेंट के लिए लिखते हैं तो sigma equals to D Q upon D S लिखेंगे। यहाँ पर dq जो है वो हम सिग्मा ds कंसिडर करके यहाँ लिख सकते हैं। तो dF equals to sigma upon two epsilon naught, और ये यहाँ पर dq की जगह हम पुट करते हैं सिग्मा ds। तो यहाँ पे नेक्स्ट फॉर्मूला क्या बनेगा, sigma square upon two epsilon naught ds। ये हमारे पास df का फॉर्मूला बन जाता है। अब क्या करना है, ये जो है वो तो हमें ए बी एलिमेंट पर फोर्स की इक्वेशन हमें मिल गई है, लेकिन अगर कंप्लीट एंटायर सरफेस पर हम फोर्स की बात करें तो इसका हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। अब इंटीग्रेशन के लिए क्या करेंगे, देखो हमने इंटीग्रेशन कर दिया, यहाँ पर F निकल के किस तरह से आता है, sigma square integration of sigma square upon two epsilon naught ds। ये हमारे पास इक्वेशन आ जाती है किसके लिए, कंप्लीट एंटायर सरफेस पर फोर्स आ जाता है। ठीक है, तो ये जो फोर्स है उसको हम लिख सकते हैं integration of sigma square upon two epsilon naught ds। अब इसको आगे थोड़ा और सॉल्व कर सकते हैं। मान लो कि हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी थी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये लिखते हैं हम। अब अगर हम सिग्मा निकालना चाहें यहां से तो sigma equals to epsilon naught और ई, इस तरह से हम लिख देंगे इसको। तो यहाँ सिग्मा को हम epsilon naught square E square लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर है। तो अब क्या करना है, F इक्वल्स टू यहाँ हम बात करते हैं epsilon naught square E square upon two epsilon naught D S. तो हमारे पास जो इक्वेशन मिलती है हमें वो क्या मिलती है, Integration of one upon two epsilon naught से epsilon naught cancel out, epsilon naught E square and D S. तो एफ का फॉर्मूला हमें मिलता है integration of one upon two epsilon naught E square D S. तो कंप्लीट सरफेस पे हमें जो फोर्स मिलता है, एक रिजल्टेंट फोर्स हमें जो मिलता है, उसका फॉर्मूला हम निकाल चुके हैं। अब जब हमने फोर्स निकाल लिया है तो एक पर यूनिट एरिया पर जो फोर्स होगा वो किसको बताएगा? यहाँ पर Electric_pressure को बताएगा कि Electric_pressure कितना बन रहा है। तो उस Electric_pressure को निकालने के लिए हम किसका यूज करेंगे? इस एफ की इक्वेशन का यूज करेंगे, या फिर हम किसका यूज कर सकते हैं, यहाँ पर जो डीएफ का फॉर्मूला हमने बनाया है इसका डायरेक्ट हम उसमें यूज कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए, हमने एफ की इक्वेशन ले ली है integration of one upon two epsilon naught E square D S. ये हमारे पास इक्वेशन आ गई है फोर्थ, ये कंसिडर हमने कर ली है जो कि फोर्स को बताती है। अब हमें पर यूनिट, पर यूनिट एरिया पर हमें क्या निकालना है? प्रेशर निकालना है। तो प्रेशर को हम क्या लिखते हैं? पी से डिनोट करते हैं, ये डीएफ अपॉन डीएस लिखा जाएगा। तो यहाँ पर ओनली हमें डीएफ का, अ, की इक्वेशन लिखनी है। तो क्या लिखेंगे? One upon two epsilon naught E square D S. ये हमारे पास इक्वेशन थी, ओनली हम डीएफ की बात कर रहे हैं। तो अब हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं डीएस से, ये कैंसिल आउट, तो हमें प्रेशर का फॉर्मूला मिलता है one upon two epsilon naught E square. तो स्टूडेंट्स हमें यहाँ पर दो इक्वेशंस निकालनी थी जो हमने डिराइव कर ली है। तो अगर हमें बात करनी हो force on the, uh, sphere of charge conductor, तो सबसे पहले क्या करते हैं, हमने एक कंडक्टर लिया है, एक स्फेरिकल कंडक्टर हमने लिया, उसको हमने चार्ज कर दिया, तो उसके एंटायर सरफेस पे पॉजिटिव चार्जेस आ गए। अब हमने वहां पर एक एलिमेंट लिया है ए बी, और जितना पार्ट सेकंड बच रहा है उसको हम लिखेंगे ए सी बी। मतलब कि जितना हमने स्फेरिकल, अ, सरफेस लिया है उसको हमने ए सी बी से डिनोट किया है, वहां उसके दो पार्ट्स हमने कर दिए ए बी एंड ए सी बी। तो ए बी के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी वो होगी ई वन, और ए सी बी के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है उसको हम डिनोट कर रहे हैं ई टू से। अब हमने दो पॉइंट्स लिए हैं, आउटसाइड एंड इनसाइड। आउटसाइड जो पॉइंट हमने लिया है वो है पी, पी पर दोनों पार्ट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सेम होगी और उनकी डायरेक्शन भी सेम होगी। सेकंड हम देखते हैं कि इनसाइड द स्फीयर जब हम Q पॉइंट की बात करते हैं तो Q पॉइंट पर electric field intensity AB and ACB दोनों के कारण सेम तो होगी, लेकिन उनके डायरेक्शन क्या होगी, ऑपोजिट डायरेक्शन होगी। ऑपोजिट डायरेक्शन के कारण जब हम उनको सम करके रिजल्टेंट इंटेंसिटी निकालेंगे inside the, at any point of inside the spherical surface, तो हमें वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या मिलेगी, जीरो मिलेगी। देन वहां से हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन करके हमने E2 की वैल्यू निकाली है, E2 की एक इक्वेशन हमने निकाली है। वो E2 इक्वेशन ACB के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है कौन से एलिमेंट पर, AB एलिमेंट पर। अब जब हमें AB एलिमेंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी मिल गई है तो AB एलिमेंट पर हम फोर्स भी निकाल सकते हैं, जिसका फॉर्मूला हमने लिखा था dF equals to E2 dQ। तो ये हमने ये फॉर्मूला लिखा था। E2 का हम जब फॉर्मूला उसमें अप्लाई करते हैं, देन हम फोर्स की वैल्यू निकालते हैं इंटीग्रेशन करके, तो हमारे पास इक्वेशन आती है ये फोर्थ। क्या इक्वेशन है, force equals to integration of one upon two epsilon naught E square D S. ये इक्वेशन हमारे पास आ गई। अब हमें इसका यूज करना है प्रेशर का फॉर्मूला निकालने के लिए। तो पर यूनिट एरिया में जब हम फोर्स की बात करते हैं तो वो क्या बन जाता है, उस एरिया में पर यूनिट एरिया में फोर्स अगर बात करें तो वो प्रेशर बन जाता है, जिसको हम यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, Electric_pressure बोल रहे हैं। ठीक है, तो अब df अपॉन ds, यहाँ पर df का फॉर्मूला हमने अप्लाई किया, ds से ds कैंसिल आउट, देन हमें प्रेशर ये मिल गया है। तो इसको करने का क्या आ, हमें आ, मिलता है कि दो इक्वेशंस हमें आ, पता लगती है यहाँ पर। एक तो हम बात करते हैं फोर्स की, देन हम बात करते हैं प्रेशर की। ओके स्टूडेंट, तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।